नमस्कार दोस्तों, इस समय की बेहद बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से सामने निकल के आ रही है। उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक बड़ा उलटफेर देखने को मिल सकता है। जी हां दोस्तों, ईद के मौके पर कुछ ऐसी ही तस्वीर सामने निकल के आई है। भाजपा के अंदर जबरदस्त तरीके से पड़ सकती है फूट। क्या कुछ है पूरी खबर विस्तार से बताएंगे आप लोगों को, लगातार हमारे साथ बने रहिएगा। दोस्तों आप लोगों को अपडेट बताते चलें, ईद के मौके पर चौंकाने वाली तस्वीर सामने निकल के आई है। ईदगाह पर बधाई देने पहुंचे सपा के अध्यक्ष अखिलेश यादव और इसके साथ ही साथ में नजर आए हैं बीजेपी सरकार में डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक। जी हां दोस्तों, पूरे देश में ईद परंपरागत तरीके से और हर्षोल्लास के साथ मनाई गई। मुस्लिम समाज के लोगों ने आज सुबह ईदगाह और मस्जिदों में नमाज पढ़ करके मुल्क की तरक्की और अमन के लिए दुआएं मांगी। लेकिन इन सब के बीच में लखनऊ में एक चौंकाने वाली तस्वीर सामने निकल के आई है। लखनऊ में उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ईदगाह पर मुस्लिम समाज के लोगों को बधाई देने के लिए पहुंचे। इस मौके पर उनके साथ में कई पदाधिकारी भी मौजूद रहे और इसके साथ ही सोशल मीडिया पर अब तमाम अटकलों का दौर भी शुरू हो चुका है। बताते चलें आप लोगों को, कई मौकों पर अखिलेश यादव ने दोनों ही डिप्टी सीएम को खुला ऑफर तक दे दिया है और कहा है कि 100 विधायक लेकर के आओ और मुख्यमंत्री बन जाओ। जिसके बाद आज यहां पर देख सकते हैं कि ईद के मौके पर यह चौंकाने वाली तस्वीर सामने निकल के आई है। इस समय की बड़ी खबर थी। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।